Hello everyone and today we are going to discuss about the International Union for Conservation of Nature. So so, आज हम इसके बारे में जानते हैं। सो, देखिए ये वर्ल्ड की सबसे पुरानी और सबसे बड़ी ग्लोबल एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। environment मतलब जो प्रकृति को बचाने का काम करती हो जिसके अंदर प्लांट एनिमल जो भी अब विलुप्त होने के कगार पे हैं या फिर विलुप्त हो, हो चुके हैं हो चुके उनको तो नहीं बचा सकते। लेकिन जो भी ऐसे हैं जो कि जैसे लायन हो शेर हो गए टाइगर हो गए ये सब विलुप्त होने की कगार पे तो इनको बचा बचाने का काम करती है एडवाइस देती है ये। हेडक्वार्टर कहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है ग्लैंड में। ग्लैंड कहाँ पे? स्विट्ज़रलैंड में। ये एक ऑब्जर्वर है और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ की। ये ब्रांच नहीं है संयुक्त राष्ट्र संघ की, ये सिर्फ एक ऑब्जर्वर है और ये कंसल्टिंग कंसल्टेटिव बॉडी भी है मतलब सलाह दे भी सकती है, सलाह ले भी सकती है IUCN के अंदर। सो इसका देखिए हमें क्यों ज़रूरत पड़ी IUCN की। देखिए वर्ल्ड वार सेकंड के बाद में बहुत नुकसान हुआ पर्यावरण को। वर्ल्ड वार चला था 1939 से लेके 1945 तक, जिसके बीच बहुत से जैसे हिरोशिमा नागासाकी में बम गिरा जिससे पूरा शहर तबाह हो गए थे, जिसमें बहुत से जानवरों की भी मौत हो गई थी, बहुत से पेड़ पौधे भी विलुप्त हो गए थे। सो इसको देखते हुए आ, सब देश आगे आए और उन्होंने ये बनाने की सोची कि हम कुछ ऐसा बनाते हैं जिससे environment की रक्षा हो सके। सो इसको बनाया गया। अब इसका पहले नाम क्या था? ये इस्टेब्लिश हुई थी 1948 के अंदर, भारत के आज़ाद होने के एक साल के बाद में, ठीक है, 1948 के अंदर ये इस्टेब्लिश हुई थी। इसका पहले नाम था International Union for Protection of Nature, ये पहले इसका नाम था, आठ साल तक यही नाम रहा था इसका, International Union for Protection of Nature. और फिर इसका नाम हो गया था वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन 1990 से लेके 2008 तक, लगभग 18 साल तक ये नाम रहा। अब चलते हैं हम आगे। देखिए ये है IUCN की लिस्ट। इसके अंदर कोलाप्स, कोलाप्स इसको बोलते हैं एक्सटिंक्ट, एक्सटिंक्ट भी इसको बोलते हैं, और क्रिटिकली, इन दोनों के बीच में एक और आता है जिसको बोलते हैं wild in extinct in wild, ठीक है, उसको बोलते हैं एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड। ये कोला एक्सटिंक्ट के बाद में आता है। फिर आता है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, फिर आता है एंडेंजर्ड, फिर vulnerable, near threaten, least concern, data deficient और नॉट इवेल्युएटेड। अब देखिए जैसे जैसे आप ऊपर की ओर बढ़ते हैं तो रिस्क बढ़ता है, मतलब इन जानवरों को खतरा है। जैसे आप नीचे की ओर आते हैं रिस्क कम होता है, ठीक है। अब हम इन सबको एक एक करके डिटेल में देखेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं।
सो अब देखिए ये है यहाँ पे सबसे पहले एक्सटिंक्ट। देखो एग्जाम में क्वेश्चन बनता है वो मोस्टली बनता है एक्सट इससे क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड, वल्नरेबल, इनसे ही बनता है मैक्सिमम। इनसे बहुत रेयर ऑफ द रेयरली पूछा जाता है लीस्ट कंसर्न और नियरली थ्रेटेंड के बारे में। देखिए एक्सटिंक्ट किसको बोलते हैं? एक्सटिंक्ट उसे बोलते हैं जिसका कोई भी अवशेष नहीं रहा हो, जो विलुप्त हो चुकी है इस धरती से, जिसके मतलब कोई एक सिंगल भी नहीं बचा हो, जिसके जैसे फॉर एग्जांपल दुनिया के अंदर जैसे 2000 शेर हैं, अब 2000 के 2000 अगर एकदम से ख़त्म हो गए तो उसको बोलेंगे हम एक्सटिंक्ट के मतलब वो है ही नहीं दुनिया के अंदर, बिल्कुल भी नहीं बचे, ठीक है। अब हम देखते हैं extinct in wild. So extinct in wild क्या है? एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड का मतलब है कि जो उसका इलाका है, जैसे शेर जंगल में रहता है लेकिन अब वो जंगल में नहीं पाया जाता, मतलब कि वो कैप्टिविटी के अंदर रह रहा है। जैसे कि सपोज करिए एक लास्ट शेर बचा है दुनिया के अंदर और वो जंग शेर का घर क्या होता है? जंगल। अब जंगल के अंदर शेर नहीं है लेकिन एक शेर है जो कि मैं अपने घर में रख रहा हूँ, सो वो मेरी कैप्टिविटी मतलब मेरी निगरानी में रह रहा है, मेरे पास रह रहा है, तो उसको बोलते हैं एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड। मतलब जो उसकी जगह है जहाँ पे उसे होना चाहिए वहाँ से वो विलुप्त हो चुका है। इसको एकदम से एक्सटिंक्ट नहीं बोलेंगे क्योंकि वो है तो सही, चाहे आ, मेरे पास है, तो इसका मतलब है एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड, मतलब वो वहाँ से विलुप्त हो चुका है। अब हम देखते हैं critically endangered. So critically endangered वो होते हैं जो कि पिछले दस सालों के अंदर जिनकी गिरावट 80 से 90 परसेंट के बीच में जिनकी जनसंख्या में गिरावट हो चुकी है, या फिर आप कह सकते हैं कि 50 ही मेच्योर बचे हैं, जो मेच्योर इंडिविजुअल है वो 50 ही बचे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल दुनिया में दस हज़ार बाघ हैं, ठीक है, और अब केवल हज़ार बचे हैं, मतलब नब्बे परसेंट गिरावट आ गई उनकी जनसंख्या में, तो उसे हम बोलेंगे क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में रखेंगे हम उसे, ठीक है। और अब चलते हैं हम नेक्स्ट कैटेगरी के ऊपर जो कि है एंडेंजर्ड। अब देखिए एंडेंजर्ड कब होता है कि जब उसकी पॉपुलेशन के अंदर सत्तर से पचास परसेंट की गिरावट आ जाए दस सालों के अंदर, तो उसको बोलते हैं हम एंडेंजर्ड। और जो कि या फिर क्राइटेरिया है कि ढाई सौ इंडिविजुअल बच्चे हो, मतलब ढाई सौ मेच्योर प्राणी बचे हो उस प्रजाति के, ठीक है, तो उसको बोलेंगे हम एंडेंजर्ड की कैटेगरी में रखेंगे। क्रिटिकली इंडेंजर्ड से इसमें थोड़ा सा कम रिस्क है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड बहुत ज़्यादा रिस्क के अंदर आता है, और इसके नीचे आता है फिर वल्नरेबल। अब वल्नरेबल को हम देखते हैं।
सो देखिए वल्नरेबल कैटेगरी होती है जिसके अंदर की 30 या 50 परसेंट गिरावट आई हो पिछले 10 सालों के अंदर, और जिनकी पॉपुलेशन हज़ार के समथिंग रह गई हो या फिर हाँ हज़ार से कम रह गई हो, तो उसको हम डालते हैं वल्नरेबल की कैटेगरी में, ठीक है। अब आते हैं अब नियरली थ्रेटन। नियरली थ्रेटन मतलब कि इनको अभी तो कोई ख़तरा नहीं है, लेकिन बाद में भविष्य में इनको ख़तरा हो सकता है। मतलब कोई भी जानवर है जो अभी फ़िलहाल ख़तरे में नहीं है, लेकिन फ्यूचर के अंदर वो इन वल्नरेबल या फिर एंडेंजर्ड की कैटेगरी में आ सकता है। और अब चलते हैं लीस्ट कंसर्न के ऊपर। सो लीस्ट कंसर्न क्या होता है? लीस्ट कंसर्न वो होता है जो कि जिन्हें कोई ख़तरा नहीं है, जो काफ़ी है मात्रा में, ठीक है, जिनके कोई अभी कोई ख़तरा नहीं है जिन पे, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। अब डाटा डेफिशिएंट। सो ये क्या होता है कि जैसे कोई आ, कोई किसी चीज़ को, किसी जानवर को हमें कि कौन सी कैटेगरी में डालना है, लेकिन हमारे पास उसका प्रॉपर डाटा नहीं है कि वो कहाँ रहता है, आ, वो क्या खाता है वो जानवर, उसकी प्रॉपर स्टडी नहीं है, तो इसको हम बोलते हैं डाटा डेफिशिएंट, ठीक है। और उसको हम हमें पता नहीं है, हमें पता नहीं है कि उसको कौन सी कैटेगरी में डाला जाए, एक्सटिंक्ट में हो या हो सकता है वो एक्सटिंक्ट भी हो चुके हो, या हो सकता है वो बच्चे भी हो, लेकिन हमारे पास उसका कोई प्रॉपर डाटा नहीं है। सो देखिए अगर आ, ये पूछे और ये पॉसिबल भी नहीं है क्योंकि दुनिया के अंदर हज़ारों ऐसे जानवर मौजूद हैं जिनका अभी हमारे पास कोई भी उनका सुराग नहीं है। तो अगर ये पूछे कि क्या IUCN की कोई लिमिटेशन है, तो हाँ IUCN की ये एक लिमिटेशन बोल सकते हैं हम, ठीक है। और ये नॉट इवेल्युएटेड, ये भी एक IUCN की बोल सकते हैं क्योंकि इसके अंदर कोई स्पीसीज ऐसी है जो कि अभी तक आ, हम उसको एक्सेस एक्सेस नहीं कर पाए हैं, हम हमें पता भी नहीं है। देखिए वो पता कैसे चलता है, कोई भी चीज़ जैसे आ, मोर है, पिकॉक है, और अचानक से एनजीओ ने एनजीओ और IUCN ने बोला कि ये इनको खतरा है और इनको आ, ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में इनका बचाव के लिए कुछ किया जा, जाना चाहिए, तो सरकार सचेत हो जाती है कि हाँ हमें कदम उठाने चाहिए। लेकिन बहुत से जानवर ऐसे हैं जिनका पता ही नहीं चलता कि वो कब एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो ये सब हैं इनके IUCN के कैटेगरीज कौन कौन सी है हमने देख ली, not evaluated, data deficient, endangered, critically endangered, vulnerable. So अब हम देखते हैं कि कौन कौन सी जीव हैं जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड में आते हैं, ठीक है। तो अब चलते हैं हम क्रिटिकली एंडेंजर्ड मैमल को देखते हैं सबसे पहले। तो देखिए ये एक पिग है जिसको बोलते हैं, जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड की लिस्ट में आता है IUCN की, ठीक है। और ये सबसे स्मॉलेस्ट वाइल्ड पिग है वर्ल्ड का, पूरे विश्व में सबसे स्मॉलेस्ट वाइल्ड पिग है, ठीक है। पिग्मी होग इसका नाम है। और रिलेटिवली ये तराई ग्रास लैंड होते हैं, तराई के मैदानों में पाया जाता है, तराई घास के मैदानों में, ठीक है। आ, पहले ये पाया जाता था नेपाल, भूटान, इंडिया, लेकिन अब ये सिर्फ मनास wildlife century है आसाम के अंदर, सिर्फ वहीं पाया जाता है ये, और बाकी नहीं कहीं नहीं पाया जाता। थ्रेट ये किस कारण से हो गया, तो ये हंटिंग के कारण से और afforestation of grass land, loss and degradation of land, तो इसके कारण से ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड में आ गया, ठीक है। अब चलते हैं हम अगले। अब ये है नाम दफ़ा फ्लाइंग स्क्विरल, जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड में आ गई है और इसका हैबिटेट है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट। कहाँ पाई जाती है ये? सिर्फ पाई जाती है नामदफा टाइगर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश के अंदर, और कहीं नहीं पाई जाती ये। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे। और ये इसको शिकार किया जाता है फूड के लिए, मतलब खाने के लिए इसका शिकार किया जाता है। ये इसका बायोलॉजिकल नेम है जो कि आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत नहीं है, ये लिख दिया है मैंने, बस ये ध्यान में रखना ये कहाँ पाई जाती है फ़िलहाल। तो ये सिर्फ नामदफा टाइगर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। अब चलते हैं हम अगले के ऊपर। सो ये है मालाबार सिवेट, ये एंडेमिक है, मतलब ये इंडिया में ही पाया जाता है, बेसिकली कहाँ पे, वेस्टर्न घाट की साइड में, ठीक है। और सबसे पहले ये देखा गया था त्रावणकोर केरला के अंदर, ठीक है। हैबिटेट क्या है इसका, wooded plain and hill slope of evergreen forest, ठीक है। ये आप देख सकते हैं मालाबार सिवेट। और क्रिटिकली एंडेंजर्ड की लिस्ट में आता है ये, और ये सिर्फ ढाई सौ रह गए हैं अब, गिनती के रह गए हैं। हैबिटेट डिस्ट्रीब्यूशन है इसका वेस्टर्न घाट। सो अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट के ऊपर। सो ये है सुमात्रन राइनोसोरस, जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड में आता है, और ये स्मॉलेस्ट है, जो राइनोसोर्स की पांच कैटेगरी है उनमें से सबसे स्मॉलेस्ट है ये। पांच कौन सी है, black rhino, white rhino, greater one horn rhino या greater one horn rhino India में पाया जाता है अपने काजीरंगा नेशनल पार्क के अंदर, जावा राइनो और सुमत्रन राइनो, ये पांच कैटेगरी है राइनोसोर्स की। और ये देखो ये लिखा भी हुआ मैंने यहाँ पे, only great one horn rhino is found in India. ये पहले ये देखो ओनली अबाउट अस्सी of them are left mainly in Sumatra and Borneo, बस यहाँ पे ये अस्सी ही बचे हैं इनकी population greater one horn rhino की, ठीक है। और अब ये है जो ग्रेटर वन हॉर्न राइनो जो इंडिया में पाया जाता है उसकी कौन सी कैटेगरी है, तो उसको वल्नरेबल की कैटेगरी में रखा गया IUCN की, ठीक है। और ये सुमात्रन राइनोसोर्स को रखा गया है इसमें क्रिटिकली एंडेंजर्ड में, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट के ऊपर। अब हम देखते हैं क्रिटिकली एंडेंजर्ड बर्ड। सो ये है वाइट बिलाइड हेरोन, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए ये इसका नाम है जो कि बायोलॉजिकल नेम है, जो कि ज़रूरत नहीं है। ये इसको पोचिंग ये थ्रेट है इसका एक तो। और ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो ईस्टर्न हिमालय के फुट हिल में पाया जाता है, जो Bhutan, north east hill of Bangla, north east में ऑफ इंडिया और बांग्लादेश में, नॉर्थ म्यांमार, इंडिया, इंडिया में ये आसाम और अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। कैटेगरी इसकी भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। ये है बंगाल फ्लोरिकन और ये बस्टर्ड होता है, ये उसकी उसमें बस्टर्ड प्रजाति का है ये, और ये नेटिव है कहाँ का, इंडियन सब कॉन्टिनेंट का और कंबोडिया एंड वियतनाम का। IUCN की क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिस्ट में है। और ये देखिए इंडियन सब कॉन्टिनेंट और साउथ ईस्ट एशिया के अंदर पाया जाता है ये। और इंडिया में कहाँ कहाँ पाया जाता है, mainly Uttar Pradesh, Assam, Arunachal and Terai region of Nepal के अंदर पाया जाता है। IUCN की लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड और इंडिया की जो schedule wild life protection act 1941 के शेड्यूल वन में है, अपेंडिक्स की साइट वन में आता है ये, ठीक है। बेसिकली जो भी जानवर हैं जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड में आते हैं वो ये साइट्स की अपेंडिक्स वन में आएँगे और इंडिया के wild life protection act act के शेड्यूल वन में आएँगे, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट के ऊपर। सो ये है हिमालयन क्वेल, ये इसका हैबिटेट है tall grass and scrub on steep hill side. कहाँ कहाँ मिलती है ये, वेस्टर्न हिमालय ऑफ उत्तराखंड और वेस्टर्न हिमालय में मिलती है। देखो एटीन सिक्सटी, एटीन सेवेंटी सिक्स के अंदर ये एक्सटिंक्ट हो चुकी थी, लेकिन अभी भी पाई जाती है। ये क्यों हो गई थी एक्सटिंक्ट, क्योंकि इनका शिकार करते थे अंग्रेज़ बहुत से, और अभी IUCN की क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिस्ट के अंदर पाई जाती है। ये यहाँ पे देख सकते हैं, बड़ी सुंदर पक्षी है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट के ऊपर। अब हम वो देखेंगे जो एनिमल अभी न्यूज़ में थे, कौन-कौन से न्यूज़ में थे एनिमल। सो अब देखिए न्यूज़ में कौन-कौन से थे, तो इंडियन गौर न्यूज़ में था अभी कुछ दिन। ये क्यों न्यूज़ में था, क्योंकि अभी अभी इसकी जनगणना हुई थी, फेब, फेब के अंदर हुई थी, 2020 के अंदर, फरवरी के अंदर इसकी जनगणना हुई थी। 2000 इंडियन गौर है। और ये IUCN की वल्नरेबल में आते हैं, IUCN की जो रेड लिस्ट है उसकी वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं। आ, ये लार्जेस्ट एक्सटेंट बोवाइन है जो फाउंड इन इंडिया, मतलब इंडिया में पाए जाते हैं। इंडियन बिसो भी नाम है इसका, इंडियन बिसो।
और इसका कहाँ कहाँ मिलते हैं ये? India, China, Thailand, Malaysia, Bangladesh, Bhutan और नेपाल में पाए जाते हैं ये। अब हम चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। अब देखो एशियाटिक लोयन भी न्यूज़ में थे। क्यों थे? क्योंकि इनकी पॉपुलेशन बढ़ गई है। इनकी पॉपुलेशन कितनी बढ़ गई है? थर्टी सिक्स परसेंट इंक्रीज हो गई इनकी पॉपुलेशन। ट्वेंटी पहले थे ये फाइव ट्वेंटी थ्री और अब हो गई ये सिक्स सेवेंटी फोर। ठीक है, और ये कौन सी लिस्ट में आते हैं? ये आते हैं एंडेंजर्ड, IUCN की एंडेंजर्ड में आते हैं। और देखो एशियाटिक लोयन सिर्फ ही गुजरात के जो गिर नेशनल पार्क और wildlife century है वहीं पे पाए जाते हैं और कहीं नहीं पाए जाते पूरे विश्व में। और देखो लोयन सेंसस हर पाँच साल में एक बार होता है। ठीक है, पहले हुआ था 2015 में, अभी 2020 में हुआ, नेक्स्ट 2025 में होगा। सो ये न्यूज़ में था, ध्यान रखना ये। और इसके ऊपर मोदी जी ने ट्वीट करके भी बोला था कि एशियन एशियाटिक लोयन की पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई है। अब चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। देखिए ये रेड पांडा भी अभी न्यूज़ में था कुछ दिन दिन पहले, और ये आता है एंडेंजर्ड, IUCN की एंडेंजर्ड लिस्ट में आता है ये। और साइट्स की अपेंडिक्स फर्स्ट में और अपने wildlife protection act 1972 के शेड्यूल फर्स्ट में आता है। इसका ज्योग्राफिक रेंज देखते हैं अपन, तो ये eastern Himalaya, south western China, India में ये सिक्किम, वेस्टर्न अरुणाचल और दार्जिलिंग, वेस्ट बंगाल में पाया जाता है। ठीक है, अब चलते हैं हम नेक्स्ट के ऊपर। अब ये है नॉर्दर्न रिवर टेरापिन, ये एक टर्टल है। ठीक है, और ये है क्रिटिकली एंडेंजर्ड IUCN की लिस्ट के अंदर। ये कहाँ कहाँ पाया जाता है? तो देखिए ये बांग्लादेश और ये सुंदरबन, कंबोडिया, इंडिया के वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, इंडोनेशिया, मलेशिया। और ये एक्सटिंक्ट कहाँ कहाँ हो चुका है, मतलब कहाँ कहाँ से विलुप्त हो चुका है, तो देखिए म्यांमार, सिंगापुर, थाईलैंड और वियतनाम से ये बिल्कुल भी नहीं बचा एक भी। और ये ओमनीवोर है। ठीक है, ओमनीवोर मतलब जो कि प्लांट भी खाते हैं और जो कि मांस भी, मतलब छोटे मोटे मांस भी, जीव जंतु भी खाते हैं, उनको ओमनीवोर बोलते हैं हम। और ठीक है, अब ये नेटिव है टू साउथ ईस्ट एशिया का। अब चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर। तो देखिए ओलिव रेडली टर्टल अभी अभी न्यूज़ में थे, क्यों थे? क्योंकि ये मास नेस्टिंग के लिए आते हैं अपने गहिरमाथा मरीन सेंचुरी, जो कहाँ के हैं, जो कि है उड़ीसा के अंदर। ठीक है, और ये IUCN की वल्नरेबल कैटेगरी में आते हैं। और ये कार्निवोर होते हैं, मतलब ये मांसाहारी होते हैं, ठीक है। और ये आप यहाँ पे थोड़ी सी स्टैटिक इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। Orissa is home of 50% जो वर्ल्ड के ये ऑलिव रिडले टर्टल है वो उड़ीसा में पाए जाते हैं। और स्मॉलेस्ट हैं, सबसे सबसे छोटे हैं जो ये टर्टल है, टर्टल की कैटेगरी में सबसे छोटे यही हैं ऑलिव रिडले टर्टल, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर। सो देखिए एशियन एलिफेंट भी अभी न्यूज़ में था, जो कि एंडेंजर्ड माइग्रेटरी स्पीसीज़ है, एंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है IUCN की। और इसके कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो ये Bangladesh, Bhutan, Cambodia, China, India, Indonesia, Laos और मलेशिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड और वियतनाम में पाया जाता है। IUCN की एंडेंजर्ड में आता है और साइट्स की अपेंडिक्स वन में और wildlife protection act 1972 के शेड्यूल फर्स्ट में आता है। So this is for thank you everyone.